पिस सलमान खान जिने अपना दोस्त मानते हैं उनकी मदद के लिए हर वक्त तयार रहते हैं और इस वक्त उनकी फेवरिट लिस्ट में बॉलिवूद की दो टॉप अक्टरिसे शामिल है जनके साथ सलमान फिल्म भी कर रहे हैं लेकिन आप खबरे की दोरों हसीनाए एक साथ सल तो आखिर कौन है यह हसीना है किन पर है सल्मान महरबाद आएजानते हैं लगता है कट्रीना कैफ की किसमत का बंद ताला सल्मान खान के साथ मिलने के बाद ही खुलता है वरना उनकी लगातार आई फिल्म है फैंचम, फितूर, बार बार देखो और इस साल आई जग्गा जासूस बॉक्स ओफिस पर कोई धमाल नहीं मचा पाएं लेकिन जैसे ही टाइगर जिन्दा है की तस्वीरें, ट्रेलर और गाने रिलीज हुए उन्होंने धमाल मचा दिया वहीं दूसरी तरफ काट्रीना कैफ के हाथ हो, शारुख खान, आमिर खान की फिल्मों के ओफर आने लगे काट्रीना ने इस साल सोशल मीडिया पर भी एंट्री कर अपनी होट एंड बोल्ड तस्वीरों के जरिये वाही वाही वटोरी अब तो हर किसी को टाइगर जिन्दा है की रिलीज के इंतजार है, जो बॉक्स ओफिस पर कई रिकॉर्ड ब्रेक करने वाली है और काट्रीना फिर से नमबर वन एक्ट्रेस की लिस्ट में शामिल हो जाएंगी वह यह मापको बता दें कि अब तो लगता है कि सल्मान खान का दिल भी काट्रीना की मिना नहीं लग रहा है वो अपना साथ हर फिल्म में देना चाहते हैं खबरों की माने तो हाल ही में काट्रीना और सल्मान खान एक डांस रियलिटी शोव में पहुँचे थे या काट्रीना सल्मान ने जम कर धमाल मचाया और अब खबर है कि वो सल्मान खान के फिल्म तेरे नाम के सीक्वल में काम कर सकते हैं अलाकि डिरेक्टर की पहली पसंद जैकलीन फार्नांडीज है जो सल्मान के साथ रेस थ्री में रोमांस करती नज़र आएंगी लेकिन सल्मान चाहते हैं कि काट्रीना कैफ इस फिल्म में लीड रोल करे सोर्सिस की माना तो सलमान ना तो कट्रीना का दिल तोड़ना चाहते हैं ना ही जैकलीन से अपनी दोस्ती ऐसे मनों ने फैसला लिया है कि अब तेरे नाम के सीक्वल में कट्रीना और जैकलीन दोनों हो सकती हैं अब क्या वाकई में हमें तेरे नाम के सीक्वल में सल्मान, कात्रीना और जैक्लीन की जोडी देखनें को मिलेगी या फिर कहानी में कात्या उनो liओवेट िुलाट खिर्क्ड़िμέंग